लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल बटन के आइकॉन को ज़रूर दबा दें।
एक विशेष सूचना, आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिए, वीडियो को आप पूरा देखिए, क्योंकि अगर आप वीडियो को स्किप कर देंगे और पाँच से दस सेकंड का भी वीडियो आपने स्किप कर दिया और उस बीच में जो हमने भी आपको जो भी गाइडेंस दिया या गाइड किया और वो आपने फॉलो नहीं किया और उसके बाद की चीज़ फॉलो करी तो आपका नुकसान हो सकता है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका REWA mushroom farm and kitchen channel में। आज का टॉपिक हमने चुना है humidity. तो humidity के लेके बहुत क्वेश्चन आते हैं कि मशरूम रूम में, क्रॉपिंग रूम में humidity kaise maintain करी जाए। तो आज हम बताएंगे उसके बारे में। और ये जो आप देख रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसे लगाना और इसमें मेज़र करना ये बहुत ही ज़रूरी है। इसे देखा जाता है कि humidity और टेम्परेचर रूम में कितना है, तो इसे बोलते हैं हाइग्रोमीटर। और ये बहुत ही आसानी से ऑनलाइन मिल जाता है, डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा, आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं। और बहुत ही अच्छा है, लो कॉस्ट में मिल जाता है, मार्केट में थोड़ा कॉस्टली मिलता है, तो आप इसे ऑनलाइन ही मंगाएं, मैं आपको ये सजेशन दूंगा। तो आज हमने बुलाया है शशीश भैया को, तो शशीश भैया से हम जानेंगे कि कैसे humidity को maintain किया जाता है और कैसे जो वो जो पिन हेड आते हैं वो पिन हेड ना सूखें। बहुत छोटे-छोटे में जो पिन हेड गिर जाते हैं उससे बहुत ही नुकसान होता है, तो वो नुकसान ना हो तो हम expert से आज सुनेंगे। शशीश भैया, स्वागत है आपका। तो शशीश भैया, बहुत सारे व्यूअर्स थे वो बोलते थे कि humidity kaise maintain करें सर, और मैंने एक वीडियो भी डाला था humidifier का, तो वो बोल रहे थे कि सर इसको बताइए, आप डिटेल में बताइए। तो आज हम उसके बारे में थोड़ी बात करेंगे, लेकिन पहले शशीश भैया से जानते हैं कि कैसे humidity maintain की जाती है mushroom farm में या mushroom shed में।
नमस्ते। देखिए, जो सवाल है आज का वो सबसे इम्पोर्टेंट है मशरूम की क्रॉप में। oyster mushroom को उगाने के लिए जो क्रॉपिंग रूम है उसमें 75% या उससे अधिक नमी होना चाहिए। उससे कम नमी होगी तो आपकी फसल की मात्रा कम हो जाएगी। मशरूम निकलेगा भी तो सूखा सूखा निकलेगा, कम ताकत का निकलेगा, कम वजन का निकलेगा और अच्छा नहीं निकलेगा। बहुत ज़्यादा humidity 90% से ऊपर रहेगी लगातार तो बैक्टीरिएटेड होने का भी डर है। तो आपको एकदम सावधानी से 75% humidity को maintain करना है। क्रॉपिंग रूम में जो आपके या तो मशरूम के बैग्स लटके रहेंगे या रैक पर रखे होंगे, तो वहाँ आप ज़रूरी तौर पर चूना पोतिए दीवार पर, सारे बांस सामान सब पे चूना अच्छे से पोतिए। और उसके अलावा नीचे थोड़ा सा रेत आप डाल सकते हैं, खिड़कियों पे बोरे टांग सकते हैं। बोरे समय समय पर धुलना चाहिए, धो करके उनको बाविस्टीन के पानी में डुबा कर वापस टांगना है। और मशरूम के रूम में आपको हवा में ताज़ा पानी स्प्रे करना है। यदि आपको लगता है कि आपके हेड्स, मशरूम हेड्स जो हैं वो लाल हो रहे हैं और मुरझा के मर जा रहे हैं, तो ये अधिक पानी और बैक्टीरिया की वजह से भी हो सकता है और अगर पीले होके सूख रहे हैं तो ये कम पानी की वजह से हो सकता है। आपको इसका ध्यान रखना है। mushroom के पैकेट्स का मुंह प्रॉपरली काटिए और उसके अंदर भी पानी डालिए। जब humidity बिल्कुल सही चल रही होगी तो आपके पिनहेड्स ऑटोमेटिकली आएंगे, बहुत अच्छे आएंगे, मोटे और घने आएंगे और अच्छे से अच्छा mushroom भी मिलेगा। यदि पिनहेड सही नहीं चल रहे हैं तो समझ लीजिए कि humidity कम है। humidity कम होगी तो कई बार mushroom निकलेंगे भी नहीं। mushroom निकल आए और टेम्परेचर ज़्यादा है तो वो थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा चल सकता है, कमज़ोर होकर चल सकता है। humidity maintain करते समय इस बात का ध्यान रखिए कि टेम्परेचर बहुत कम या बहुत ज़्यादा ना हो जाए। तो तरीका क्या है, सामान्य मौसम है, टेम्परेचर आपका जो है oyster mushroom के लिए 25 डिग्री से नीचे होना चाहिए। 20 डिग्री maintain करें तो बहुत ही बढ़िया है। 25 डिग्री से ऊपर रूम के अंदर टेम्परेचर वैसे भी नहीं होता, 24 डिग्री के आसपास होता है। आप हवा में, दीवारों पे, ज़मीन पे पानी का स्प्रे कीजिए। अगर निकाल निकास, जल निकास बहुत अच्छा है तो आप पानी पूरा स्प्रे मार सकते हैं, बड़े पाइप से पूरा पानी डाल सकते हैं, पानी बह के बाहर निकल जाएगा। यदि ऐसा नहीं है तो मकान ख़राब होना है तो पानी को आप स्प्रे कीजिए स्प्रेयर से। और ठंड है, बहुत ठंड है, पंद्रह डिग्री से नीचे टेम्परेचर है तो आप एक काम और कर सकते हैं, एक हीटर लगाइए रूम में इलेक्ट्रिक का, जो धुआं नहीं करता हो किसी भी हाल में, और उसके ऊपर गंज में पानी चढ़ा दीजिए, भाप निकलेगी और पूरे रूम में भाप भरेगी, तो टेम्परेचर भी थोड़ा ऊपर जाएगा और humidity भी maintain हो जाएगी। ह्यूमिडिफायर के बारे में तो निशांत ने एक वीडियो पहले भी डाला है, उसको देखिए। वैसा एक humidifier लगाइए, उसको चलाइए, पचहत्तर परसेंट से अस्सी परसेंट के बीच में humidity हो, बहुत बढ़िया है, आपका काम बढ़िया चलेगा।
तो आपने शशीष भैया से जाना कि कैसे हम humidity maintain कर सकते हैं, लेकिन एक चीज़ मैं इसमें क्लियर करना चाहूँगा कि ये जो शशीष भैया ने बताया कि हीटर लगा के हमें जो गन चढ़ाना है, ये ठंड के लिए है, तो आप इस पर विशेष ध्यान दें। ऐसा ना हो कि आप गर्मी में अगर लगा दिया और पता चला कि उनकी mushroom ख़राब हो गई और फिर आप बोलेंगे कि expert ने बताया था।
जब रूम के अंदर जब रूम के अंदर पंद्रह डिग्री से कम टेम्परेचर उसके लिए बताया।
तो ये जब बहुत ज़्यादा ठंड हो जाती है नाइट में, आपने देखा होगा कई जगह टेम्परेचर सात पाँच के भी नीचे चला जाता है, तो उस समय हमें जब ये पंद्रह के नीचे रहे तब हमें ये प्रोसेस करनी है, आप कर सकते हैं। और एक चीज़ और, वो जो मैंने एक वीडियो और डाला था जिसमें हमने कूलर में आ, सामने उसके बोरे लटका दिए थे गीले करके और कूलर चालू कर दिया था, उससे भी humidity बढ़ती है। वो शशीष भैया ने ही मुझे आइडिया दिया था और वो मैंने फॉलो किया था और उसका रिजल्ट आप लोग ने देखा था कि कितनी दो से तीन परसेंट humidity अपने आप बढ़ गई थी। तो आप वैसे भी बढ़ा सकते हैं। और रही बात चेक करने की, तो आप इससे टाइम टाइम पे आप चेक करिए, हर डेढ़ दो घंटे में। गर्मी के दिनों में तो बहुत ही ज़्यादा मेहनत करना पड़ती है maintain करने के लिए, और ठंड के दिनों में भी काफ़ी, आपने देखा होगा जब ये नेचुरल वेदर बनता है humidity वाला, तो उस समय देखा होगा कि आपने भरपूर क्रॉप आती है और अच्छी क्रॉप आती है, बढ़िया फूल भी खिलते हैं, कहीं से वो ख़राब भी नहीं होते हैं। तो उसका कारण यही रहता है कि वो humidity बराबर maintain रहती है उस समय जब ओवरकास्ट कंडीशन हो जाती है। लेकिन जब वो नहीं रहती है, वेदर खुला रहता है, तो हमें उसको maintain करना पड़ता है, मैनुअली हमको उसको maintain करना पड़ता है। तो वो यही उसका एक चारा है कि हम उसको फ़र्श में पानी डालें। और एक चीज़ और, डायरेक्ट आप कभी भी तेज़ प्रेशर से पिन हेड पे या मशरूम पे पानी नहीं मारेंगे। आपको जो भी पानी स्प्रे करना है आप स्प्रेयर से हल्का स्प्रे करिए, बिल्कुल दूर से करिए, ज़्यादा हो तो एक डेढ़ फीट दूर से स्प्रे करिए, लेकिन कभी सीधे तेज़ उससे फोर्स से पानी मत मारिएगा, वरना पिन हेड ऑटोमेटिकली टूट जाएगा और नुकसान होगा। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, बेल बटन को ज़रूर दबा दीजिएगा। जब भी नया वीडियो लाऊंगा तो नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो मिलते हैं दोस्तों, जय हिंद।